तो आप सभी के लिए आज की क्लास में 30 most important question discuss करेंगे जो आप सभी के लिए काफी important होगे तो आप सभी लोग जल्दी से क्लास को जॉइन कर लिजिए एक वार सीर कर देजिए ताकि और भी students class को जॉइन कर सकें आप सभी का हारिक स्वागत है चलिए start करते हैं question number one आपकी screen पर और सबसे पहले आपसे पूछा गया भारत में credit card सुरू करने वाला पहला bank कौन सा था ICICI, HDFC, State Bank of India या Central Bank of India तो भारत में credit card सुरू करने वाला पहला bank कौन सा था और ये question काफी important है triple zeak jam में काफी वार question repeat हुआ है तो आप इसे अच्छे से याद कर लें ठीक है तो चलिए पहले तो आप answer बता दीजिए first question का right answer क्या होगा कौन सा यहाँ पर correct जबाब होगा तो यहाँ पर आपका right answer option D होगा Central Bank of India ठीक है option D आपका right answer होगा अगला question है Twitter पर post करते समय कितने बर्ड लिख सकते हैं 40, 50, 140 या 280 तो Twitter पर जब भी आप कोई post लिखते हैं तो आप अधिक्तम बर्ड कितने बहाँ पर लिख सकते हैं तो अब आपका correct answer क्या होगा question number 2 आपकी screen पर और यहाँ पर आपका right answer option D हो जाएगा 280 ठीक है जब भी आप Twitter पर post करते हैं तो आप बहाँ पर 280 वर्ड लिख सकते हैं maximum तो यहाँ पर D option आपका right होगा चलिए अब अगला question आपके screen पर labor office writer में किसी सब्द के शुरू में जाने के लिए कौन सी shortcut की प्रेज करते हैं लेपर office writer में अगर किसी भी सब्द के शुरू में जाना चाहते हैं तो कौन सी shortcut की प्रेज करेंगे control प्लस एरो right, control प्लस एरो left, control प्लस shift प्लस एरो left या none of these तो यहाँ पर आपका कौन सा correct answer होगा option B हो जाएगा ध्यान देना, control के साथ में left arrow अगर आप प्रेज करते हैं तो आप किसी भी word के जिस word के last में करसर होगा आपका और उस word के आप शुरू में जाना चाहते हैं तो control के साथ में आपको क्या करना पड़ेगा? left arrow प्रेज करना पड़ेगा ठीक है, control के साथ में आप left arrow प्रेस करेंगे तो आप किसी वे word के सुरू में जा सकते हैं तो ध्यां रखना है, control प्रेस करना है साथी साथ आपको left arrow प्रेस करना है तो आप उस word के सुरू में पहुंच जाएंगे अगला question है, AVRS का पूरा नाम तो बताईए आप AVRS का फूल फर्म क्या होता है, question number 4 आपकी स्क्रीन पर, क्या हो जाएगा इसका सही answer तो यहाँ पर आपका right answer होगा आधार, waged, remittance, service ठीक है, option first correct answer होगा ध्यां रखना है, आधार, waged, remittance, service अगला question, एक electronic device जो data को information में convert करते हुए process करता है ऐसी electronic device का नाम क्या होता है computer, case, processor या इन में से कोई नहीं तो एक ऐसी electronic device जो data को information में convert करते हुए process करता है तो यहाँ पर रहो जाएगा processor आपका see option correct है ना, processor, next question है sale pointer को अगली seat पर ले जाने के लिए कौन सी shortcut की है, sale pointer को अगर आप next seat पर ले जाना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या shortcut की आप use करेंगे तो यहाँ पर आपका right answer होगा, control plus page down option, see correct हो जाएगा, control के साथ page down button आपको फ्रेज करना होगा अगला कुछ सेने, दो workbook को आपस में मिलाने के लिए किस command का आप यो किया जाता है, merge, merge workbook, merge book या उप्रोक्त सभी तो यहाँ पर आपका right answer option होगा, merge ठीक है, बिना paragraph change की, line break करने की shortcut की क्या है, shift plus enter, control enter, enter या आलाफ्तीज और यहाँ पर आपका right answer option ही हो जाएगा shift के साथ enter हैना, अगर आप चाहते हैं कि line break हो जाए और नया paragraph न बने, तो shift के साथ enter प्रेज करना होगा, option ही correct answer होगा अगला कुछन है, impress में hyperlink insert करने की shortcut की क्या है impress में hyperlink insert करने की shortcut की पूची गई है, control M, control K, control N या none of these और यहाँ पर आपका right answer option भी होगा, control के साथ K ठीक है, next question है, impress में cool menu कितने होते हैं तो total number of menu impress में कितने होते हैं, यहाँ पर आपका सही answer क्या होगा तो option यह correct हो जाएगा 10 कुछन है, slide, sorter, view, command किस menu में मिलती है slide, sorter, view, command आपको किस menu में मिलती है तो यहाँ पर आपका कौन सा correct जवाब होगा कुछन number 11 आपकी screen पर है तो यहाँ पर हो जाएगा view ठीक है, slide, sorter, view, command आपको view menu में मिलती है, जो कि option C होगा नेस्ट कुछन रे twitter का ओर जिनल नेम क्या था तो ट्वीटर का जो पुराना नाम था टीड़ू डवल टीर ये आपका इस्सफया अगला कुछन मै Eachा ट्वीट की अधिग्टम कितनी लेंड हो सकती है और यहां पर आपका राइट आंसर ओप्षन ही हो जाएगा 280 ठीक है अगला कुछन है Firefox क्या है operating system, search engine, web browser या messenger और यहां पर आपका C option correct होगा web browser, Firefox क्या है एक web browser है तो option number C आपका correct जबाब होगा चलिए अगला कुछन है Linux क्या है, operating system है, hardware है, utility software है या none off दीज है, तो Linux क्या है तो एक प्रकार का operating system है, option ही correct answer होगा, operating system, ठीक है अगला कुछन है MQTT stands for, यहां पर आपका कौन सा correct option होगा, 16 का और यहां पर आपका right answer option ही हो जाएगा, ठीक है अगला कुछन है LibreOffice में कूल कितनी row होती है तो टोटल row LibreOffice में कितनी होती है, यह आपको answer करना है तो यहां पर बताईए कौन सा आपका right answer होगा, question number 17 आपकी screen पर है और यहां पर आपका B option correct हो जाएगा यहां रखना है LibreOffice में, अगर calc, यहां पर calc होगा calc की अगर बात करें तो वहां पर total जो row होती है तो 1024 कालम होती है, ध्यां रखना है 1024 कालम होती है और अगर LibreOffice में total seat की बात करें कि maximum seat कितनी हो सकती है तो 10,000 हो सकती है, maximum seat 10,000 हो सकती है और wide-defined seat के अगर बात करें calc में तो केवल 1 होती है ध्यान रखना है केवल एक wide-defined street होती है अधिक्तम streetों की संख्या 10,000 हो सकती है total number of row कितनी हो सकती है 10,88,576 और total number of column कितने हो सकते हैं 1024 हो सकते हैं ठीक है तो यह सभी question आप ध्यान रखेंगे कई बार अलग-लग से पूछ लेते हैं अगला कुछ सने gmail में save क्यों है message किस में आते हैं अगर gmail में कोई message save होता है तब वो message किस में मिलता है आपको send box में draft inbox या none of these और यहां पर आपका भी option correct होगा draft में जब भी आप gmail में कोई message save कर देते हैं या कई बार आपने दिखा होगा जब आप मैफे send करते हैं और मैफे send नहीं होता है किसी कार्ण से या फिर आप message लिखना बंद कर देते हैं तब जो भी matter आपने लिखा होता है वो आपका automatically draft में save हो जाता है और draft से पुनाओ से आप भेज सकते हैं जिसको भी आप send करना चाहते हैं तो जो save होता है message जब वो draft में हो जाता है option B यहाँ पर सही answer होगा अगला question is assembler, assembly भासा को machine भासा में convert करता है true and false में आपको जवाब करना है तो 19 का right answer बता दीजिए क्या होगा assembler, assembly भासा को machine भासा में convert करता है तो बिल्कुल सही option एक correct होगा assembler का काम है assembly भासा को machine भासा में convert करना है एक translator है assembler तो option आपर एक correct हो जाएगा चलिए अब अगला question है name में किसमें सब्द संसादन नहीं है word processor किसमें नहीं है Google DOS, Open Office, MS Word या Google Chrome बताए, word processor किसमें नहीं है? गूगल डॉस में नहीं है, Open Office में नहीं है, MS Word में नहीं है या Google Chrome में नहीं है तो यहां पर हो जाएगा Google Chrome, यह आपका अलग है, इसमें वर्ड प्रोसेसर यानि कि सब्द संसाद नहीं है, बाकि सभी के सभी वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है, Google DOS भी है, OpenOffice भी है, MS Word भी है, लेकिन Google Chrome एक प्रकार का क्या है, वेव ब्राउजर है, अगला कुछन है, IPv4 पता कितने विट का होता है, तो यहां पर हो जाएगा 32 बिट्स, IPv4 का पता कितने विट्स का होता है, तो 32 बिट्स का होता है, तो 32 बिट्स का होता है, और IPv6 अगर पुछ जाये, तो 128 बिट्स का होता है, तो यहां पर आपका होगा answer 32 बिट्स, अगला कुछन है, पेज वियू करने के लिए प्रियोग होता है उस software को क्या बोलते हैं वेब रीडर वेब ब्राउजर वेब सर्वर या इसमें से कोई नहीं तो यहाँ पर हो जाएगा वेब ब्राउजर आपका ऑप्शन भी करेक्ट software जो www पर वेब पेज वियू करने के लिए इस्तेमाल होते हैं उन्हें कहते हैं वेब ब्राउजर अगला कुशन है किस कमांड का प्रियोग वर्क सीट के अंतीम सेल के लिए अंतीम सेल के सेलेक्शन के लिए होता अगर आप वर्क सीट के अंतीम सेल का सेलेक्शन करना चाहते हैं तो कौन सी shortcut की आप use करेंगे तो आपको control के साथ end बेटन प्रेस करना होगा control end ठीक है तो option D हो जाएगा आपका right answer अगला कुछन है यहाँ पर कौन सा correct answer होगा यहाँ पर कौन सा correct answer होगा यहाँ पर फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया है तो यहाँ पर आपका right answer क्या होगा universal automatic computer option एक correct answer हो जाएगा अगला कुछने computer screen पर blink करने वाले प्रतीकों कहते हैं जो आपने देखाऊगा symbol होता है जो blink करता रहता है computer screen पर उस symbol को क्या बोलते हैं mouse, hard drive, pointer या cursor और यहाँ पर हो जाएगा D option correct उस symbol को बोलते हैं cursor cursor क्या होता है symbol होता है जो blink करता रहता है आपके सामें आपने देखाऊगा जब भी कुछ लिखते हैं तो symbol होता है जो blink करता रहता है उसे बोलते है cursor अगला कुछन है VGA का full form क्या होता है 26 का आप correct जवाब बता दीजिए क्या हो जाएगा VGA का पुरा नाम तो यहाँ पर हो जाएगा वीडियो ग्राफिक्स अरे option एक correct अगला कुछन है computer window lock करने के लिए कौन सा shortcut इस्तेमाल करते हैं computer window अगर आप lock करना चाहते हैं तो इसके लिए आप क्या shortcut की यूज़ करेंगे alter plus delete window की plus L control plus L या shift control plus L तो यहाँ पर आपका right answer option B हो जाएगा window की plus L computer window को lock करने के लिए आप कौन सा shortcut की इस्तेमाल करेंगे window की के साथ में L बेटन प्रेस करना होगा तो आपकी computer screen lock हो जाएगी अगला कुछन है वैंको में check word draft में इसका प्रियोग किया जाता है मिन्स किसका अपरियोग किया जाता है बार कोड का MICR का OMR का या CPU का तो बैंकों में check word draft के लिए MICR का इस्तेमाल होता है option B आपका right answer हो जाएगा अगला कुछन है निम्न में से कौन सी एक device नहीं है printer, keyboard, mouse या प्रचालन तंत्र कौन सी एक device नहीं है तो यहाँ पर आपका D option correct होगा प्रचालन तंत जिसे करते हैं operating system ये device नहीं है बागि सरके सब devices है अगला कुछन है account page check में पैसे कैसे मिलते हैं खाते में, bank में, check दिखा कर या कोई नहीं तो account page check में पैसे कैसे मिलते हैं यहाँ पर आपका right answer option ये हो जाएगा खाते में ठीक है option ये correct answer होगा खाते में और आज की class से सभी कोशन और बचा हुआ चलिए instant messaging के लिए किस server का प्रयोग होता है instant messaging के लिए किस server का प्रयोग होता है ये भी question काफी important है 31 तो यहाँ पर बताईए right answer क्या होगा यहाँ पर हो जाएगा option ये आपका chat service धियान रखना है chat server instant messaging के लिए किस server का प्रयोग होता है तो chat server का प्रयोग होता है option ये correct answer होगा और आज की class बस यहीं तक उमीद करता हूँ आप server को class प्रफंद होगी और आप मुझे instagram पर भी follow कर सकते है triple c by 5d से search करके facebook पर भी follow कर सकते है और इस class का PDF लेने के लिए आप telegram को join कर सकते है link आपको मिल जाएगा video के description box में जहाँ से आप join कर सकते है thanks for watching good night to all thank you